हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आप सभी के साथ में लाई हूँ शेयर करने के लिए authentic restaurant style Kolkata biryani कैसे बनाएँ उसकी रेसिपी। तो कोलकाता में बिरयानी की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं, बहुत सारे वर्जन होते हैं। तो आज जो मैं आप सभी के साथ में रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है कोलकाता बैरकपुर की फ़ेमस दादा बौदी बिरयानी, जहाँ की बिरयानी बहुत फेमस है और बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। तो इस बिरयानी को आप भी अगर मेरे तरीके से बनाएंगे और तो घर पर रेस्टोरेंट स्टाइल बिरयानी बनाकर तैयार कर पाएंगे। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे इस बिरयानी रेसिपी को, बहुत ही बेहतरीन और डिलीशियस ये बिरयानी बनकर तैयार होती है और बहुत अलग है इसका प्रोसेस बनाने का। तो step by step simple easy process के साथ में बहुत अच्छे से मैं आपको ये रेसिपी देने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर मेरी अच्छी लगे रेसिपी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसको कर दीजिएगा शेयर अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। Authentic restaurant style Dada Boudi biryani बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए हैं उसकी मेजरमेंट्स मैं बनाते टाइम ही आपको साथ साथ में बताती जाऊंगी। तो सबसे पहले स्टेप में मैं यहाँ पे आलू बना रही हूँ, क्योंकि कोलकाता बिरयानी में आलू ज़रूर से जाता है। तो यहाँ पे मैंने आधा केजी से ज़्यादा आलू लिया हुआ है। इस बिरयानी को बनाने के लिए हमें जो आलू चाहिए होंगे वो थोड़े बड़े पीसेस में कटे हुए होने चाहिए। तो इस तरह से मैंने कट कर कर इसको अच्छे से पानी में डिप कर कर रखा हुआ है। और अब चलिए बढ़ते हैं इसको बनाने की तरफ। तो सबसे पहले मैंने एक बड़ा वेसल लिया हुआ है जिसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल। तो जी हाँ, ये बिरयानी जो है सरसों के तेल में बनती है। और यहाँ पे मैं साथ साथ में घी भी यूज़ कर रही हूँ। तो तकरीबन 250 एम एल आपको सरसों का तेल और घी दोनों मिलाकर डालना है और अच्छे से पहले इसको गर्म कर लेना है। तो सरसों का तेल गर्म होने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए पहले इसको अच्छे से गर्म कर लें। ये अच्छे से गर्म हो जाएगी, इसका सारा झाग निकल जाएगा, तब इसको यूज़ करना है। तो अब मैं सबसे पहले इसमें डाल दे रही हूँ प्याज। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़ी साइज़ की प्याज ली थी जिसको मैंने इस तरह से स्लाइसेस में काटा हुआ है। और अब इस गर्मा गर्म ऑयल में मैं ये प्याज डालकर अच्छे से फ्राई कर ले रही हूँ। तो ये जो दादा बौदी बिरयानी बनती है, इस बिरयानी को बनाने का बिल्कुल प्रोसेस अलग है। जो कोलकाता बिरयानी होती है उससे ये डिफरेंट है, लेकिन ये कोलकाता की स्पेशल बिरयानी है, बहुत पॉपुलर बिरयानी है। प्रोसेस बहुत ईजी है और बहुत अलग है, जिससे इसका टेस्ट अलग हो जाता है और, और बहुत अच्छी बिरयानी बनकर तैयार होती है। तो जब यहाँ पे प्याज हमारी अच्छी फ्राई हो गई है, बिल्कुल गोल्डन सा कलर आ गया है, तो इसमें मैं सारे आलू को इस तरह से छोड़ दे रही हूँ। और अब मैं इसमें डालूंगी नमक। तो नमक यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच और अच्छे से मैं अब इसको मिला दूंगी। तो इस दादा बौदी बिरयानी को बनाने का बिल्कुल प्रोसेस अलग होता है और इस बिरयानी को बनाने में जो आलू वगैरह यूज़ किया जाता है इसमें वो बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाया जाता है। तो सबसे पहले प्याज में मैं आलूओं को बहुत अच्छे से फ्राई कर ले रही हूँ। और यहाँ पे देखिए जैसे जैसे प्याज के साथ में आलू भुन रहा है, प्याज का कलर जो है आलूओं पे आता जा रहा है। बहुत अच्छा सा ब्राउन कलर का हमारा आलू बनकर तैयार होगा।
और जब आलू को मैंने प्याज के साथ में अच्छा फ्राई कर लिया है तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्चें। तो यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्चें यूज़ कर रही हूँ, जो ज़्यादा तीखी मिर्चें नहीं होती हैं, बस कलर अच्छा आता है इसलिए। तो यहाँ पे मैंने मिर्चें भी दो बड़े चम्मच डाली हैं और डालकर मैं इसको बहुत अच्छे से मिला ले रही हूँ। ये जो Dada Boudi Biryani होती है थोड़ा स्पाइसी होती है, ज़्यादा भी नहीं, बस हल्का सा स्पाइसीनेस रहता है जिससे बिरयानी खाने में अच्छी लगती है। तो यहाँ पे मैंने लाल मिर्चें डाल दी हैं और आलू को मैं अच्छे से इसमें भून रही हूँ। फ्लेम को यहाँ पे मैंने हाई रखा हुआ है और हाई फ्लेम पे अच्छे से मैं मिला ले रही हूँ। तो आलू बनाने का बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, कुछ ज़्यादा करना ही नहीं है इसमें। तो यहाँ पे आलू जब हमारी अच्छी फ्राई हो गई है तो अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ पानी। तो तकरीबन आधा लीटर पानी यहाँ पे डाल रही हूँ मैं, क्योंकि आलू को हमें इसमें पकाना है। तो इसी पानी में ये अच्छे से पकेगी। इस तरह से अगर इसको हम वेसल में पकाते हैं या देग में पकाते हैं तो अलग सा टेस्ट आता है आलूओं में, क्योंकि ये धीमी धीमी आंच पे इसमें अच्छे से पकेंगे। प्रेशर कुकर में क्या होता है कि हम प्रेशर लगा देते हैं तो दो विसल या तीन विसल में ही आलू कुक हो जाते हैं। तो Dada Boudi Biryani है तो थोड़ा अलग से इस तरह से आलू बनाया जाता है, इसलिए मैं इस तरह से कुक कर रही हूँ। और भी मैंने जो कोलकाता स्टाइल बिरयानी आप सभी के साथ में शेयर की है उसमें तो मैंने आलूओं को प्रेशर कुकर में ही कुक किया है, लेकिन इस बिरयानी के लिए अलग प्रोसेस, इसमें आलू को जो है देग में ही बनाया जाता है और देग में ही कुक किया जाता है। तो बस अब मैं इस वेसल की लिड लगा दे रही हूँ और लिड लगाकर हाई फ्लेम पे मैं इसको कुक कर लूँगी। तो अभी तकरीबन यहाँ पे 10 मिनट हुए हैं और मैं बस आपको दिखाने के लिए इस वेसल की लिड हटाकर आपको दिखा रही हूँ कि यहाँ पे देखिए आलू हमारी कितने अच्छे से इसमें कुक हो रही है। प्याज का पूरा पूरा कलर जो है इस पानी में आ चुका है और आलू पे भी देखिए आप अच्छा सा ब्राउन सा कलर आना शुरू हो गया है। तो ये अच्छी पक रही है। वापस से ढक्कन लगा दें और इसको अच्छे से कुक होने दीजिए। यहाँ पे जो आलूओं की कुकिंग टाइम है ये आलू किस क्वालिटी के हैं उस पर भी डिपेंड करता है। बहुत सारे जो आलू होते हैं बड़े पीसेस के होते तो ज़रूर हैं लेकिन फ़ौरन ही गल जाते हैं। तो यहाँ पे देखें ज़्यादा वक्त नहीं लगा है मुझे, तकरीबन 20 मिनट हुए हैं और आलू हमारी बहुत अच्छे से गल गई है। मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसे हो गए हैं। यहाँ पे मुझे 20 मिनट हुआ है टोटल इस आलू को पकाते हुए और आलू हमारी बहुत अच्छी टेंडर हो चुकी है और देखकर ही पता लग रहा है कि ये हो चुके हैं, गल चुके हैं। तो बस अब मैं क्या कर रही हूँ, फ्लेम को ऑफ कर दे रही हूँ और यहाँ पे मैं इस यखनी से इस आलू को अलग कर ले रही हूँ, निकाल लेना है। तो इस तरह से प्लेट में आलू को अलग निकाल कर रख लीजिए। तो स्पेशल Dada Boudi Biryani का हमारा स्पेशल तरीके से बना हुआ आलू बनकर तैयार हो चुका है और ये देखिए कितना प्यारा सा लग रहा है। तो बस इस आलू को हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसको रखते हैं साइड पे और चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो अब नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे मैं गोश्त पका रही हूँ, जिसके लिए वही यखनी यूज़ कर रही हूँ मैं जिसमें मैंने आलू को बनाया था और उसमें मैं हमारे चिकन डाल दे रही हूँ। तो आज की जो बिरयानी बना रही हूँ मैं चिकन में बना रही हूँ। अगर आप चाहते हैं कि मैं मटन में बिरयानी बनाऊँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मैं यहाँ पे ले रही हूँ साढ़े सात सौ ग्राम चिकन के बड़े बड़े पीसेस, इसको मैं अच्छे से इसमें डाल दे रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारे चिकन के पीसेस इसमें डाल दिए हैं और आप देखें यखनी में बॉयल आना शुरू हो गया है। इसी में अब हमें कुछ चीज़ें मिलानी है। तो सबसे पहले मैं इस गोश्त में डाल रही हूँ अदरक लहसुन का जूस, जो कि ज़रूर से जाता है और बिरयानी की खासियत ये जूस है। अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं डलता है इसमें, अदरक लहसुन का जूस डलता है।
तो जूस कैसे बनाते हैं मैंने आप सभी को बताया हुआ है। अगर आप देखना चाहते हैं कि अदरक लहसुन का जूस मैंने कैसे तैयार किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वीडियो मिलेगा, वहाँ पे प्लीज़ आप जाकर चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने इसमें अदरक लहसुन का जूस भी डाल दिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। तो यहाँ पे चिकन के लिए नमक डाल रही हूँ मैं, क्योंकि यखनी में ऑलरेडी नमक था, लेकिन अभी मैं जो चीज़ें इसमें डाल रही हूँ इसके साथ बैलेंस करने के लिए इसमें इतना नमक जाएगा। तो यहाँ पे एक से डेढ़ बड़े चम्मच मैंने नमक डाला है और साथ में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ढाई सौ एम एल दूध। तो कप में देखेंगे तो ये एक कप होगा, लेकिन ऐसे ये ढाई सौ एम एल दूध है। इसके साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ डेढ़ सौ ग्राम दही, बिल्कुल फ्रेश घर की जमी हुई ताज़ा दही है, तो ये भी डाल दिया मैंने। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ मीठा अतर। तो मुगलई मीठा अतर इस बिरयानी की जान। तो यहाँ पे मैं तीन चार बूंदें डाल रही हूँ। तो यहीं पे गोश्त को पकाने के टाइम ही हमें इसमें मीठा अतर डालना है और बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देना है। इसी यखनी के पानी में जिसमें मैंने आलू को पकाया था, गोश्त भी डाल दिया और गोश्त को पकाने के लिए जो जो चीज़ें चाहिए वो भी मैंने डाल दी हैं। तो अब बस फ्लेम को हाई कर कर लिड लगाकर इसको मैं अच्छे से पकने दूंगी। तो कोलकाता बिरयानी बनाने का बिल्कुल जो प्रोसेस है बहुत ही सिंपल है, ईजी है और इंग्रेडिएंट्स इसमें बहुत कम यूज़ होते हैं, लेकिन ये बहुत ही खुशबूदार बिरयानी बनकर तैयार होती है। तो अब क्या कर रही हूँ मैं कि इसकी लिड लगा दे रही हूँ और इसको मैं अच्छे से हाई फ्लेम पर कुक कर लूँगी। तो यहाँ पे इस चिकन को इस यखनी में पकते हुए तकरीबन 10 मिनट हुए हैं और अब मैं इसके लिड हटाकर आपको दिखा देती हूँ कि इसका क्या हाल है। तो यहाँ पे देखिए चिकन बहुत अच्छे से इस यखनी में पक रही है। चिकन ने अपने भी जूसेस रिलीज़ किए होंगे। तो चिकन के अपने जूसेस और जो हमने इसमें चीज़ें डाली हैं बहुत अच्छे से इसके साथ में ये चिकन कुक होगी। तो यहाँ पे एक बार इसको जेंटली स्टर दे दीजिए, अभी कसर है बाकी, चिकन अभी कुक नहीं हुआ है अच्छे तरीके से, तो इसको वापस से ढककर मैं कुक कर लूँगी। तो यहाँ पे हमारे चिकन को वापस से मैं चेक कर लेती हूँ। ये देखें तकरीबन पंद्रह मिनट हुआ है अभी और जैसे जैसे चिकन अच्छी कुक होती जा रही है, टेंडर होती जा रही है, यहाँ पे यखनी का जो पानी है वो रिड्यूस होना शुरू हो गया है। और यहाँ पे देखें हमारी चिकन भी बहुत अच्छे से टेंडर हो चुकी है, बिल्कुल लेग पीस बता रही है कि चिकन रेडी हो चुका है। तो बस अब मैं फ्लेम को ऑफ कर दे रही हूँ और इस यखनी से चिकन के पीसेस को अलग कर लूँगी और जो यखनी है उसको अलग रख लूँगी। तो इस यखनी से मैंने यहाँ पे चिकन के पीसेस को अलग कर लिया है और ये रहा हमारा बचा हुआ यखनी जो कि तकरीबन है 350 एम एल। तो बस ये दोनों चीज़ों को रखते हैं साइड पे और चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो अगले स्टेप में हमें बनाना है चावल, जिसके लिए मैंने यहाँ पे पानी को गर्म होने के लिए रखा हुआ था। इस पानी में अभी बॉयल नहीं आया है तो इसमें मैं खड़े मसाले डाल रही हूँ, जिसमें डलेगा सिर्फ दालचीनी। तो दो टुकड़ा मैंने दालचीनी का डाला है और छः सात मैंने लौंगे डाली हैं। और अब इसमें डाल रही हूँ मैं नमक। इस बिरयानी को बनाने के लिए चावल मैं यहाँ पे 800 ग्राम ले रही हूँ, जो कि long grain basmati rice use कर रही हूँ मैं, और उसमें डलेगा नमक तकरीबन चार से पाँच बड़े चम्मच। और अब मैं वापस से इसमें सारे चीज़ें डालने के बाद में इसका ढक्कन लगा दे रही हूँ और इस पानी में अच्छा बॉयल आ जाने दूँगी। तो यहाँ पे खड़े मसाले को पहले ही डाल देना है, उसके बाद में अच्छा बॉयल लाना है। और यहाँ पे देखें बहुत अच्छा बॉयल आ चुका है पानी में। तो अब मैं इसमें से सारे खड़े मसाले को निकाल ले रही हूँ। इस पानी में दालचीनी और लौंग का बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है, इसीलिए ये प्रोसेस किया जाता है। और अब इसको निकाल लेना है, उसके बाद में मैं इसमें चावल डाल दे रही हूँ, जिसको मैंने आधे घंटे पहले से भिगो कर रखा हुआ था, जिससे बिरयानी बहुत अच्छी बनती है।
तो बिरयानी बनाने का एक और बहुत अच्छा ट्रिक जो कि है, चावल को आपको बिरयानी बनाने से तकरीबन आधे घंटे पहले भिगो देना होता है तो बिरयानी का चावल बहुत अच्छा खिला खिला बनकर तैयार होता है। और इस चावल को हमें सिक्सटी परसेंट तक कुक कर लेना है। तो लगातार मैं इसको चलाते हुए सिक्सटी परसेंट तक कुक कर ले रही हूँ और ये देखें, इस तरह से मैं तोड़ रही हूँ तो ये हल्का टूट रही है, लेकिन कनी अभी भी इसमें बाकी है। तो बस ये चावल हमारे ऑलमोस्ट रेडी हो गए हैं। तो फ्लेम को अब मैं ऑफ़ कर दे रही हूँ और चावल को मैं छन्नी से छान कर अलग कर ले रही हूँ। तो चावल को पानी से बेसिकली अलग कर कर हमें साइड पर रख लेना है। अब जो मैं स्टेप बताने जा रही हूँ आप सभी को, वो है दादा बौदी बिरयानी बनाने का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप, इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करें। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में एक कप दूध लिया हुआ है, जिसमें मैं डाल रही हूँ हमारा स्पेशल होममेड दादा बौदी बिरयानी मसाला। तो यहाँ पे एक चम्मच मैं भरकर डाल रही हूँ इस बिरयानी मसाला का और अच्छे से मैं इसको मिला दूँगी। तो बहुत सारे फ्लेवर्स हैं इस मसाले में जो कि हमें इस बिरयानी में यूज़ करना है। और ये मसाला अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो ये मसाला डालकर मैंने अच्छे से मिला दिया है। और इसी में मैं डाल दे रही हूँ आलू बुखारे और अच्छे से वापस से मैं मिला दूँगी। तो यह हमारा फ्लेवरफुल मिल्क जो कि दादा बौदी बिरयानी मसाले के साथ में बनकर तैयार हो चुका है, इसको रखते हैं साइड पे और एक और प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे अब मैं ले रही हूँ दो चम्मच रोज़ वाटर, इसके साथ ही मैं ले रही हूँ एक बड़े चम्मच केवड़ा वाटर और अब मैं इसमें डालूँगी ऑरेंज फ़ूड कलर। तो इस तरह से हमारी बिरयानी को बहुत अच्छा खुशबू देने के लिए ये दोनों चीज़ें रेडी हो चुकी हैं। तो इस तरह से हमें दूध में बिरयानी मसाला को मिक्स कर कर रख लेना है और यहाँ पे केवड़ा और रोज़ वाटर को मैंने ऑरेंज कलर के साथ में मिक्स कर कर रख लिया है। तो ये चीज़ें रेडी हो चुकी हैं। अब चलिए बढ़ते हैं हम लेयरिंग की तरफ। तो लेयरिंग करने का भी बिल्कुल अलग तरीका है। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक बड़े वेसल में डाल दे रही हूँ सारा यखनी जो कि हमने निकाल कर अलग कर कर रखा था। तो मैंने यहाँ पे आपको बताया कि ये साढ़े तीन सौ एम एल यखनी है जो कि मैंने सबसे पहले देग में डाला है। और अब मैं इसी यखनी में डाल दूँगी सारे अलग किए हुए चिकन के पीसेस और साथ साथ में डाल दूँगी मैं हमारे बने हुए आलू। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप दूध। दूध यहाँ पे असेंबल जब कर रहे हैं हम बिरयानी को तब भी डालना होगा क्योंकि हमें बिरयानी को अच्छे से दम देना है। तो चावल क्योंकि सिक्सटी परसेंट तक डन है इसलिए यहाँ पे दूध और दही ज़रूर जाएगा। तो यहाँ पे आधा कप दूध जाएगा और तीन से चार बड़े चम्मच दही का जाएगा। और इसके साथ ही बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि है होममेड मावा या खोया। तो ये बिल्कुल होममेड है, इसकी रेसिपी मैंने आप सभी के साथ में शेयर की हुई है। तो यहाँ पे मैं पचास ग्राम खोआ डाल रही हूँ। तो मावा या खोया की वीडियो भी मैंने आप सभी के साथ में शेयर की हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या चैनल पे भी आप विजिट कर कर देख सकते हैं। इसके साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़े चम्मच वो हमारा एरोमेटिक मिक्सचर। इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ एक नींबू का रस।
और अब मैं इसमें डालूँगी हमारा दूध, जिसको मैंने फ्लेवरफुल बनाया था, वो मसाला डालकर। तो पूरा नहीं डाल रही हूँ मैं, यहाँ पे आलू बुखारा के साथ में तीन चार बड़े चम्मच डाल दे रही हूँ। और बस यहाँ पे ये हमारी सारी चीज़ें यखनी में जा चुकी हैं। तो इस बिरयानी में होते हैं बहुत सारे फ्लेवर्स, इससे बहुत अच्छी बिरयानी बनकर तैयार होती है। तो ये स्पेशल दादा बौदी बिरयानी मसाला एक चम्मच यहाँ पे भी डालूँगी, क्योंकि हमने ना आलू में डाला है ना चिकन में डाला है। तो इसी टाइम लेयरिंग करने के टाइम में ही यहाँ पे मसाले ऐड करने हैं। तो सारी चीज़ें डालने के बाद में मैं यहाँ पे इसको बहुत अच्छे से एक बार मिला दे रही हूँ, बिल्कुल इस तरह से। तो बस गोश्त और आलू की लेयर हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हमारे पके हुए चावल। तो बिल्कुल गर्मा गर्म अभी मैंने फ़ौरन ही इसको बनाया है और बस मैं इसमें डाल दे रही हूँ। तो चावल यहाँ पे पूरा नहीं डालना है, इसकी आधी क्वांटिटी यहाँ पे ऐड करनी है इसमें। तो आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट खिले खिले हमारे चावल बनकर तैयार हुए हैं। तो बस अब मैं इसको अच्छे से फैला दे रही हूँ बिल्कुल इस तरह से। और यहाँ पे अब एक लेयर हमें और लगानी है चावल के ऊपर। तो अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ वो हमारा एरोमेटिक मिक्स जो हमने तैयार किया था केवड़ा और रोज़ वाटर के साथ में। इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ हमारा स्पेशल दूध जो कि हमने मसाले ऐड करके बनाया हुआ है। आलू बुखारा भी इसमें डला हुआ है। थोड़ा सा मैं लास्ट के लिए बचा ले रही हूँ ऊपर से डालने के लिए। और यहाँ पे तरी और रोगन अच्छा रहे इसके लिए मैं डाल रही हूँ यहाँ पे पिघला हुआ घी। तो यहाँ पे ज़्यादा नहीं, तीन से चार बड़े चम्मच हमें चाहिए, जिससे नमी बरकरार रहे चावलों में और बिरयानी मॉइस्ट बनकर तैयार हो। तो बस ये भी हो चुका है। अब मैं लास्ट में सारा बचा हुआ चावल इसके ऊपर लेयर कर दे रही हूँ और इस तरह से मैं लेवल कर दूँगी। और लास्ट में इसके ऊपर मैं डाल दे रही हूँ हमारा जो बचा हुआ दूध था वो। तो अब मैं लास्ट में इसके ऊपर डाल दे रही हूँ हमारा केवड़ा और वो रोज़ वाटर का मिक्स। तो बस हमारी बिरयानी की लेयरिंग हो गई है कंप्लीट। तो अब मैं इस वेसल का ढक्कन लगा दे रही हूँ और अब हमें इसको दम देना है। तो इस बिरयानी को मैं दम दूँगी बिल्कुल अलग तरीके से। तो क्योंकि चावल हमने सिक्सटी परसेंट तक कुक किया था और यखनी हमारी थ्री हंड्रेड फिफ्टी एम एल है, उसमें ऊपर से हमने दूध भी ऐड किया है। तो सारी चीज़ों को पकने में तकरीबन तीस से पैंतीस मिनट तो ज़रूर लगेंगे। तो सबसे पहले फ्लेम को रखें हाई और इस देग को चढ़ा दें। उसके बाद में पाँच मिनट तक बस इसको हाई फ्लेम पर कुक करें और उसके बाद में आपने एक हेवी बॉटम प्री हीटेड तवा लेना है। उस तवे को आप पहले से गर्म कर लीजिए, प्री हीट कर लीजिए, उसके बाद में इस देग के ऊपर में रख दीजिए, क्योंकि जब रेस्टोरेंट में बिरयानी बनती है तो नीचे से तो उसको दम मिलता ही है, ऊपर से ढक्कन के ऊपर भी थोड़ा सा कोयला वगैरह डाला जाता है। तो उस प्रोसेस को करने के लिए मैं यहाँ पे प्री हीटेड तवा ही मेरे पास है हेवी बॉटम का, वो रख दे रही हूँ। तो नीचे से भी इसको बराबर से हीट मिलेगी और ऊपर से भी अच्छे से हीट मिलेगी। तो पहले मैंने इसको हाई फ्लेम पे दम दे दिया है पाँच मिनट का, उसके बाद में तवा रखा है और अब मैंने फ्लेम को बिल्कुल सिम कर दिया है और सिम फ्लेम पे मैं इसको 25 से 30 मिनट के लिए वापस से दम दे दूंगी। तो बिल्कुल इसी तरह से दम देना है। उसके बाद में Tastiest Biryani जो है हमारी दादा बौदी बिरयानी बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगी।
तो बस अब इंतज़ार हुआ ख़त्म, तीस मिनट यहाँ पे हो चुके हैं, हमारी बिरयानी बिल्कुल रेडी हो चुकी होगी। वाह माशाअल्लाह, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत अच्छा दम भी आया है हमारी बिरयानी पे। तो ये बेस्ट दादा बौदी बिरयानी बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। तो बस अब मैं इसको सर्व करूँगी। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि इस बिरयानी को दम देने के लिए देखिए मैंने ना ही इस पर आटा लगाया है, ना ही इस मैंने टावल से ढका है। बिल्कुल अलग तरीके से मैंने इसको दम दिया है, जिससे बिरयानी में बहुत अच्छा दम आया है और खुशबू कितनी अच्छी आ रही है मैं आपको बता नहीं सकती। तो अब मैं बस आपको दिखाती हूँ। देखें चावल कितने अच्छे से खिले खिले हुए हुए हैं, बिल्कुल मॉइस्ट बिरयानी बनकर हमारी तैयार हुई है। बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही अच्छी बिरयानी, दादा बौदी बिरयानी घर पर बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। तो रेस्टोरेंट स्टाइल बहुत फेमस दादा बौदी बिरयानी घर पर बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। तो बस गर्मा गर्म मैं इसको डिश आउट कर लेती हूँ। तो मेरे इस तरीके से, मेरे इस प्रोसेस के साथ में जो मैंने आप सभी के साथ में बताया है, प्लीज़ एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेस्टोरेंट स्टाइल दादा बौदी बिरयानी घर पर ही बनकर तैयार हो जाती है और बहुत अच्छी बनती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे इस रेसिपी को। अगर आपको वो मसाला चाहिए दादा बौदी बिरयानी स्पेशल मसाला, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं जल्दी इसकी रेसिपी आप सभी के साथ में शेयर करूँगी। तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो बेस्ट बिरयानी इन कोलकाता दादा बौदी बिरयानी की रेसिपी मैंने आप सभी की रिक्वेस्ट पे पूरा कर दिया है, तो इसको ज़रूर ट्राई करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलूंगी मैं ऐसी ही बहुत ही इंटरेस्टिंग और दिलचस्प रेसिपी के साथ में। तब तक अपना और अपने फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल। Bye, thanks for watching.